Hello मेरे फूडी लवर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका Geeta Singh Recipes चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि रिपब्लिक डे आ रहा है तो मैं लेके आई हूँ एक रिपब्लिक डे फूड की रेसिपी। तो आओ देखते हैं ये रिपब्लिक डे फूड कौन सा है और ये कैसे बनेगा और इसे बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दबे हुए बेल के आइकॉन को दबाना ना भूलें। Enjoy Geeta Singh recipe. Let's see.
Hello friends, जैसा कि आज हम बना रहे हैं microwave में tricolor idli. तो यह है मेरा idli मेकर जिसमें हम microwave के अंदर idli बनाते हैं। इसमें एक बार में हम आठ idli बना सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे Republic day special tricolor idli. तो idli बनाने के लिए सबसे पहले हम ये जो नीचे वाला हमारा idli मोल्ड का बर्तन है इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि idli हम स्टीम करके बनाते हैं। तो अब इसके ऊपर रखेंगे हम ये छलनी वाला। तो हमें देखना है कि वो जो हमारा पानी है वो इन जो जाली है इससे ऊपर नहीं आना चाहिए। अब ये परफेक्ट होता है जो जाली से नीचे रहे ऊपर ना आए। उसके बाद हम ये स्टैंड लगाएंगे और इन स्टैंड को हम कर देंगे ग्रीस। तो इन पे हम थोड़ा थोड़ा ऑयल या घी जो आप चाहें लगा सकते हैं। तो ये लगा दिया है मैंने इन पे ब्रश है ऑयल। और अब हम इसमें बनाएंगे आज idli. तो रिपब्लिक डे पर तीन कलर की idli इसलिए बना रही हूँ कि जिसको ना पता, और आज बहुत ही हेल्दी और टेस्टी एंड स्वादिष्ट idli आपको हम बना के दिखाएंगे। तो ये है मेरे पास idli बैटर। तो सबसे पहले हम अपने इस idli बैटर को तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो ये लिए मैंने दो खाली मोल्ड। तो अब इन दोनों खाली बर्तनों में हम डाल देंगे ये बैटर। तो आपको जितनी idli बनानी है, जितनी कलर की बनानी है, आप इस बैटर को अपने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पर मैं बना रही हूँ रिपब्लिक डे स्पेशल idli. तो रिपब्लिक डे स्पेशल के लिए मुझे सिर्फ थ्री शेड ही चाहिए। तो एक में हम डालेंगे रेड कलर, एक में अपना ग्रीन कलर और एक को रखेंगे वाइट। तो देखो मैंने इसे थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया और ये है मेरे पास कुछ ऐसे प्रोडक्ट जिन्हें हम इसमें मिक्स कर सकते हैं। लेकिन मैं आज कलर का यूज़ नहीं करूँगी, आज मैं नेचुरल चीज़ का यूज़ करूँगी। तो ये है मेरे पास टमाटर का पेस्ट जिसको मैंने पीसा हुआ। अगर आपको टमाटर का पेस्ट ना हो तो आप इस तरह के पिज़्ज़ा पास्ता सॉस भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये भी ना हो तो मार्केट में बहुत तरह के फूड कलर अवेलेबल हैं इस तरह के, आप वो ले आए और उनका भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आज बना रही हूँ हेल्दी भी और रिपब्लिक डे स्पेशल भी, तो मैं यूज़ कर रही हूँ टमाटर चटनी का। तो ये मेरे पास टमाटर का पेस्ट है जिसमें मैंने थोड़ा सा नमक और मिर्ची डाले हुए हैं और ये हैं कुछ पीसेस टमाटर के कटे हुए। तो अब दूसरे में हम डालेंगे ग्रीन कलर। तो ये है मेरे पास मतलब पालक प्योरी। तो आप चाहे तो इसमें पालक प्यूरी भी डाल सकते हैं, आप चाहे हरी चटनी भी डाल सकते हैं और चाहे तो ग्रीन कलर इस तरह का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास रखी हुई है ये पालक प्यूरी, तो इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा हरा धनिया कटा हुआ। तो ये है फ्लेवर को बढ़ाएगा। जब भी आप ये idli खाएंगे तो आपके मुंह में जो क्रंची फ्लेवर आएगा वो बहुत अच्छा होगा। और ये जो तीसरा पार्ट है इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, सॉल्ट ऑलरेडी मैंने इन सब में मिक्स किया हुआ है। तो अब ये हमारी जो चीज़ें हैं तीन तरह के तीन तरह के कलर हमारे पास तैयार हो गए। अब इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अगर आपको कुछ कम लगे कलर का तो आप थोड़ा बहुत और इसमें अपनी चटनियाँ या अपने पेस्ट जो भी आपने बना के रखे हो उसे ऐड कर सकते हैं। और ये अब हमारे हो गए तीनों कलर तैयार। तो अब हम idli बनाना शुरू करते हैं। तो ये जो मेरा मोल्ड है तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे ये अपना idli बैटर। तो ये देखो मैंने एक में डाल दिया ये वाइट इस तरह से, और ये दूसरे में भी हम वाइट ही डाल दे रहे हैं। और ये जो दो मेरे पास हैं इनमें हम डाल देंगे और दूसरे शेड। तो इसी तरह से हमारे पास जितने भी मतलब ये कलर हैं तीनों कलर, हम तीनों कलर को अपने इस idli मोल्ड में भरेंगे। तो मैंने इसमें नीचे वाले में दो रेड डाल दिए हैं और दो मैं वाइट डाल रही हूँ। और जो ऊपर वाली ट्रे होगी उसमें भी हम दो वाइट डाल देंगे और दो ग्रीन डाल देंगे। तो ये मेरे पास हमारे तीनों शेड बन के बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। अब इसे डालने के बाद हम इसे रखेंगे अपने microwave में। आप चाहें तो इसे अपने नॉर्मल मोल्ड में भी बना सकते हैं, गैस के ऊपर भी अपना इसे बना सकते हैं स्टीमर में, लेकिन मैं बना रही हूँ आज अपने microwave में। तो मैंने इन्हें फिल कर लिया अपने microwave के मोल्ड में। तो अब इसे हम पूरा भरने के बाद रखेंगे अपने microwave में, जिसको मैंने प्री हीट तो ऑलरेडी करके रखा हुआ है। तो अब देखो हम इसे कितनी देर के लिए डालेंगे अपने microwave में और ये कितनी देर में बन के कितना अच्छा बन के हमारी इडलियाँ तैयार होंगी। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जल्दी से video को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो दोस्तों देखो आपको सब्सक्राइब और लाइक के कहते कहते मेरी idli मैंने फिल कर दिया है कब। अब इसे ऊपर से हमने इसे कवर कर दिया तो ये हमारा microwave का स्टीमर बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम डालेंगे अपने microwave पे। ये मैंने अपना idli मेकर डाल दिया है अपने microwave में। जो मैंने टेम्परेचर सेट किया वो 900 पर 3 मिनट्स के लिए। तो अब ये 3 मिनट्स में हमारी idli बनके हो जाएंगी बिल्कुल तैयार। अब ये 3 मिनट्स हो चुके हैं और अब हमारी इडलियाँ बन चुकी हैं। ये देखने के लिए हम इसे idli मेकर को निकालेंगे बाहर और अब इसे हम देखेंगे खोल करके हमारी idli बनके तैयार हुई या नहीं। वाह, देखो हमारी idli का कितना अच्छा कलर आया है, ग्रीन, वाइट, रेड जैसा कि हमें दिख रहा है। पर ये पकी या नहीं पकी इसे चेक करने के लिए हम टूथपिक का भी यूज़ करेंगे। लेकिन ये ऑलरेडी बन चुकी है, जैसा कि आपको साइड से दिख रहा होगा, सबने कॉर्नर्स छोड़ दिए हैं।
फिर भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये किस तरह से आपको पता चलेगा। दूसरा भी कि पकने का जो मेन तरीका होता है कि हम कोई टूथपिक लेंगे या नाइफ़ लेंगे, उसे अपनी idli के अंदर डाल के देखेंगे। तो ये मैंने टूथपिक ली और इसे देखो इस ग्रीन वाली idli में डाला तो ये देखो एकदम बिल्कुल क्लीन है। तो यानी कि हमारी idli बनके बिल्कुल परफेक्ट तैयार है ओनली थ्री मिनट्स में। तो microwave में idli बनके बहुत तैयार हो, जल्दी तैयार हो जाती है। और ये देखो कॉर्नर्स भी कितने अच्छे से छोड़ दिया। अब हम एक स्पून लेंगे और उससे बड़े प्यार से इस तरह से करते हुए हम सारी idli को निकालेंगे बाहर। तो ये देखो कितने आराम से हमारी idli निकल रही है बाहर इस स्टैंड से। इसी तरह से हम सारी idli को निकालेंगे बाहर और रखेंगे एक प्लेट पे। तो ये मैंने सारी idli को बाहर निकाल लिया और इस तरह से प्लेट पे रखी है। तो ये मेरी tricolor idli बनके तो रिपब्लिक डे स्पेशल हो गई तैयार, लेकिन अभी बीच में हमें बनाना है इसमें चक्र। जब तक चक्र नहीं बनेगा तो झंडा कैसे तैयार होगा? तो फ्लैग में हमेशा जो हमारे अशोक चक्र की पहचान है वो भी बनाना ज़रूरी है। तो ये जो वाइट वाली idli है जिसके सेंटर में मैंने लगाया हुआ है अपने तिरंगे का कलर, उस पर हम रखेंगे लौंग। अगर लौंग ना हो तो आप काली मिर्ची का यूज़ भी कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी Republic day special tri colour idli की रेसिपी पसंद आई और जो है बहुत हेल्दी और नेचुरल फूड से बनी, तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में सर्व करें tricolor चटनी के साथ। और अपने बच्चों को स्कूल में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी, लंच में भी, डिनर में। ये बहुत हेल्दी है। तो guys enjoy tri colour chutney with tri colour idli. Happy Republic Day to all. Geeta Singh recipe. Bye bye, see you, take care, stay home, stay safe.
Thanks for watching. Happy Republic Day to all.